हेलो दोस्तों, नमस्कार। दिन भर की बड़ी खबर बिना देरी के बताएंगे। हमेशा की तरह जहां सबसे पहले बताएंगे, kuwait में आग से मरने वाले भारतीयों की संख्या पहुंची बयालीस के पार। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने बुलाई इमरजेंसी बैठक, बताएंगे क्या लिया गया फैसला। तो वहीं आपको बताएंगे कैसे इस मुद्दे पर विपक्ष करने लगा राजनीति। साथ ही रूसी सेना में जबरदस्ती भारतीयों की एंट्री के बाद उनकी मौत को देखते हुए किसी भी तरह भारतीयों को अपनी सेना से वापस भेजो, रशिया भारत ने डाला रूस पर बड़ा दबाव। तो वहीं पुरानी पेंशन को लेकर सबसे बड़ी खबर क्या लेगी मोदी सरकार, बड़ा एक्शन बताएंगे आपको। साथ ही साथ एक से एक बड़ी खबर बताएंगे, बस आप वीडियो के अंत तक बने रहेगा। और खबरों में आगे बढ़ने से पहले अपने देश भारत का लगातार विकास चाहते हैं तो इस वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके, बेल आइकन दबा के comment में जय हिंद अवश्य कह दीजिएगा। तो बात करें पहली बड़ी खबर की, जहां kuwait में आग में अब तक चालीस से बयालीस भारतीयों की मौत की बड़ी खबर, शवों की नहीं हो सकी है पहचान, खौफ में केरल और तमिलनाडु के परिवार। जी हां, kuwait की एक इमारत में बुधवार की सुबह आग लगने से अब तक उनचास लोगों की मौत की खबर आ रही है और तीस अन्य घायल हुए हैं। मरने वालों में चालीस से ज्यादा भारतीय शामिल है। इस घटना में जान गंवाने वाले शव की पहचान अब तक नहीं हो सकी। अग्निकांड में मरने वाले ज्यादातर केरल और तमिलनाडु के लोग हैं। इस हादसे की खबर के बाद दोनों राज्यों के परिवारों में गम का माहौल है। प्रधानमंत्री ने kuwait में आग की घटना से संबंधित स्थिति की समीक्षा के लिए एक बैठक भी बुलाई। प्रधानमंत्री मोदी जी ने kuwait में आग लगने की घटना में मृतकों के परिवारों के प्रति संवेदना व्यक्त की और घायलों के शीघ्र स्वस्थ होने की कामना की है। प्रधानमंत्री राहत कोष से मृतक भारतीय नागरिकों के परिवारों को दो लाख रुपए आर्थिक मदद देने की घोषणा की गई है। kuwait अग्निकांड में केरल के कोल्लम जिले के परिवार को सूचना मिली है कि उनके परिवार के सदस्य शमीर की kuwait में अग्निकांड में मौत हो गई है। परिवार ने बताया है कि उन्हें kuwait में बसे अपने रिश्तेदारों से ये मनहूस खबर मिली है। वे आगे की प्रक्रिया के लिए सरकार से बातचीत कर रहे हैं। शमीर कोल्लम जिले के मूल निवासी हैं। वो उमरुद्दीन के बेटे हैं। शमीर पिछले पांच साल से kuwait में ड्राइवर के तौर पर काम कर रहे थे। वे करीब नौ महीने पहले छुट्टी पर केरल गए थे। जी हाँ, ऐसे ही दोस्तों बयालीस लोगों के मौत की बड़ी खबर आ रही है kuwait से। भारतीयों की मौत को लेकर, जो वाकई में बड़ा ही चौंकाने वा, वाला मामला है दोस्तों, जहां पर घायलों की संख्या कम है और मरने वालों की संख्या अत्यधिक, उनमें भी भारतीयों की जनसंख्या नब्बे प्रतिशत से ज्यादा है, जो कि वाकई में बहुत बड़ा आंकड़ा और बहुत बड़ी चौंकाने वाली बात है। तो वहीं इस अग्निकांड पर प्रधानमंत्री मोदी ने रिव्यू मीटिंग कर दी और केरल सीएम पिनराई ने विदेश मंत्री जयशंकर जी को चिट्ठी लिखी है। आपको बता दें, केरल के मुख्यमंत्री पिनराई विजयन ने विदेश मंत्री जयशंकर जी को पत्र लिखकर kuwait में आग लगने की घटना में केंद्र से हस्तक्षेप करने की मांग की है। अपने पत्र में विजयन ने कहा कि उन्हें ऐसी खबरें मिली हैं कि kuwait के मंगाफ में एनबीटीसी कैंप के नाम से जाने जाने वाले एक कैंप में आग लग गई और केरल के कुछ लोगों सहित कई भारतीयों की जानें चली गई है। मुख्यमंत्री ने कहा कि इस दुर्भाग्यपूर्ण घटना में कई लोग गंभीर रूप से घायल भी हुए हैं। विजयन ने जयशंकर जी को लिखे अपने पत्र में कहा कि मैं आपसे अनुरोध करता हूं कि kuwait सरकार से संपर्क करके राहत और बचाव कार्यों का समन्वय करने के लिए भारतीय दूतावास को जरूरी निर्देश दें। बता दें कि कुवैती मीडिया ने जानकारी दी है कि निर्माण कंपनी एनबीटीसी समूह ने एक सौ पचानवे से अधिक लेबर के रहने के लिए बिल्डिंग किराए पर ली थी, जिनमें से अधिकांश केरल, तमिलनाडु और उत्तरी राज्यों के भारतीय थे। तो वहीं भारतीय दूतावास ने एक हेल्पलाइन नंबर भी जारी कर दिया है। भारतीय दूतावास ने kuwait में कहा कि आज भारतीय श्रमिकों से जुड़ी दुखद आग दुर्घटना के संबंध में दूतावास ने एक आपातकालीन हेल्पलाइन नंबर जो आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं दोस्तों, plus nine six five six double five zero five two four six जारी किया है। सभी संबंधित लोगों से अनुरोध है कि वे अपडेट के लिए इस हेल्पलाइन से जुड़ सकते हैं। दोस्तों वाकई में ये हर एक भारतीय को स्तब्ध कर देने वाली खबर है जो उनको हर तरीके से झकझोर देगी। ऐसे में आप लोग क्या टिप्पणी करना चाहेंगे और किसको जिम्मेदार ठहराना चाहेंगे बताइएगा जरूर। तो वहीं आपको बता दें, इस मुद्दे पर कांग्रेस का विदेश मंत्रालय से बड़ा आग्रह, कहा पीड़ितों के परिवारों तक हर संभव मदद को पहुंचाए। जी हां, इस घटना के बाद कांग्रेसी अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने एक्स पर एक पोस्ट में कहा कि kuwait में हुई भयानक त्रासदी से दुखी हूं, जहां कई भारतीय मजदूरों की जान चली गई है और कई के घायल होने की सूचना आ रही है। पीड़ितों के परिवारों के प्रति हमारी संवेदनाएं हैं, हमारी संवेदनाएं और प्रार्थनाएं घायलों के साथ। उन्होंने कहा कि हम विदेश मंत्रालय से आग्रह करते हैं कि पीड़ितों और उनके परिवारों को ईमानदारी से हर संभव सहायता प्रदान की जाए। ऐसे में दोस्तों ईमानदारी वाला शब्द इन्होंने क्यों इस्तेमाल किया, क्या आपको नहीं लगता कि कहीं ना कहीं यहाँ पर भी राजनीति करने की कोशिश की जा रही है विपक्ष के द्वारा? तो वहीं आपको बता दें, किसी भी तरह भारतीयों को अपनी सेना से वापस भेजो। जी हाँ, रशिया पर दबाव डाल रहा अपना भारत। बता दें, भारत ने बुधवार को कहा है कि वह रूसी सेना में कार्यरत अपने नागरिकों की सुरक्षा और स्वदेश वापसी सुनिश्चित करने के लिए रूस पर दबाव डाल रहा है। विदेश सचिव विनय क्वात्रा की यह टिप्पणी विदेश मंत्रालय के ये कहने के एक दिन बाद आई है कि रूसी सेना में कार्यरत दो और भारतीय रूस यूक्रेन संघर्ष में मारे गए हैं। दो भारतीयों के मारे जाने से ऐसी मौतों की संख्या चार हो गई है। क्वात्रा ने कहा कि पहले दिन से ही हम लगातार रूसी अधिकारियों और नेतृत्व के साथ इस मामले पर चर्चा कर रहे हैं। उन्होंने इस मुद्दे पर एक सवाल का जवाब देते हुए संवाददाताओं से कहा कि हमारे सभी प्रयासों का उद्देश्य भारतीयों को सुरक्षित रखना है। उन्होंने कहा कि हमने रूसी अधिकारियों से स्पष्ट रूप से कहा है कि युद्ध क्षेत्र में सभी भारतीयों को, चाहे वो किसी भी तरह से वहां पहुंचे हों, उन्हें भारत वापस लौटाया जाना चाहिए। यानी कि विदेश मंत्रालय ने दो भारतीयों की मौत की पुष्टि करते हुए मंगलवार को कहा था कि भारत ने रूस के साथ इस मामले को दृढ़ता से उठाया है और रूसी सेना में कार्यरत सभी भारतीय नागरिकों की शीघ्र वापसी की मांग की है। यानी कि दोस्तों भारत की मोदी सरकार ने रशिया पर दबाव बनाकर ये तो दिखा दिया है कि दोस्ती कितनी भी गहरी सही, लेकिन सबसे पहले हमारे लिए हमारा नागरिक है। अगर हमारा नागरिक सुरक्षित है तभी हम हर तरीके से तुमसे दोस्ती रख पाएंगे। दोस्तों ये ठीक उसी तरह है जैसे कि अगर किसी इंसान का पेट भरा हुआ होता है, हर तरीके से वो संपन्न होता है, तभी वो दोस्ती या किसी अन्य तरह की चीजों को सोचता है। ऐसा ही अपने भारत के सरकार के लिए भारत के नागरिक बहुत महत्वपूर्ण है। मानते कि नहीं दोस्तों बताइएगा जरूर। तो वहीं आपको बता दें, jammu kashmir हाई अलर्ट पर सेना पर फिदायीन हमला करने की फिराक में है आतंकवादी। बता दें, सूत्रों के हवाले से बहुत बड़ी खबर, बीते कुछ दिनों से लगातार आतंकी हमलों से जूझ रहे jammu kashmir में हाई अलर्ट की स्थिति बन गई है। जानकारी के मुताबिक ऐसे इनपुट मिले हैं कि आतंकी सेना के जवानों और प्रतिष्ठानों पर फिदायीन हमला करने की योजना बना रहे हैं आतंकवादी।
आपको बता दें कि प्रदेश के रियासी, कठुआ और डोडा में एक के बाद एक आतंकी वारदात की घटनाएं सामने आई हैं। डोडा में बुधवार की रात को सेना और आतंकियों के बीच मुठभेड़ भी हो रही है। जम्मू और कश्मीर पुलिस की पीसीआर रिपोर्ट में इस बारे में विश्वसनीय स्रोतों से प्राप्त इनपुट का हवाला दिया गया है। तो वहीं आपको बता दें दोस्तों, आतंकी हमलों से घायल हुआ jammu kashmir तो बोले राहुल गांधी, कहा PM Modi को चीखें नहीं सुनाई दे रही। जी हाँ, jammu kashmir में लगातार हो रहे आतंकवादी हमलों को लेकर कांग्रेस पार्टी और राहुल गांधी ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर निशाना साधा है। राहुल गांधी ने हमलों को लेकर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर अपना गुस्सा जाहिर किया। राहुल गांधी ने एक्स पर लिखा कि बधाई संदेशों का जवाब देने में व्यस्त नरेंद्र मोदी को jammu kashmir में निर्ममता से मौत के घाट उतार दिए गए श्रद्धालुओं के परिवारों की चीखें तक नहीं सुनाई दे रही हैं। राहुल ने कहा, रियासी, कठुआ और डोडा में पिछले तीन दिनों में तीन अलग अलग आतंकी घटनाएं हुई हैं, लेकिन प्रधानमंत्री अब भी जश्न में मग्न है। देश जवाब मांग रहा है, आखिर भाजपा सरकार में आतंकी हमलों की साजिश रचने वाले पकड़े क्यों नहीं जाते? यानी कि दोस्तों, विपक्ष में बैठकर राहुल गांधी फिर एक बार डिफेंस सिस्टम पर, भारत के सिक्योरिटी सिस्टम पर सवाल उठाते नजर आ रहे हैं और मोदी सरकार को घेरने की कोशिश कर रहे हैं, जबकि रियलिटी क्या है पूरी दुनिया जानती है, पूरा भारत जानता है कि 2014 से पहले क्या हालत है। बहरहाल दोस्तों, आपकी क्या इस पर राय है बताइएगा जरूर, और राहुल गांधी के इस बयान पर जवाब देना मत भूलिएगा। तो वहीं आपको बता दें, दुनिया में ब्रह्मोस मिसाइल खरीदने की मची होड़ अब अफ्रीकी और दक्षिणी अमेरिकी देश कतार में खड़े। जी हाँ, दुनिया में ब्रह्मोस मिसाइल को खरीदने की होड़ मची हुई है। इस मिसाइल को भारत और रशिया ने मिलकर विकसित किया है। अभी पिछले महीने ही भारत ने फिलीपींस को ब्रह्मोस मिसाइल की डिलीवरी की है। भारत और फिलीपींस में 2022 में 375 मिलियन डॉलर में ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल को लेकर समझौता हुआ था। ब्रह्मोस के सीईओ और एमडी ए डी राणे ने कहा है कि उन्हें भारतीय हथियार प्रणाली पर बेहद उत्साहजनक प्रतिक्रिया मिली है। उन्होंने बताया कि ब्रह्मोस मिसाइल को पसंद करने वाले देश अफ्रीका और दक्षिण अमेरिका में स्थित है। जी हाँ, वायोन न्यूज से बात करते हुए एडी राणे ने कहा कि दिसंबर 2021 में ब्रह्मोस का हिस्सा बनने के बाद से हमारा मुख्य उद्देश्य सशस्त्र बलों की आवश्यकताओं को पूरा करने, ब्रह्मोस मिसाइल सिस्टम की निर्यात क्षमताओं का पता लगाने और उत्पादन बढ़ाने के लिए स्वदेशीकरण प्रयासों में तेजी लाने पर केंद्रित रहा है। तो वहीं आपको बता दें, अमेरिका ने रूस पर फिर की प्रतिबंधों की बौछार, चीनी कंपनियां भी जद में। अमेरिका ने कहा putin बहुत सक्षम प्रतिद्वंदी। दरअसल अमेरिका ने रूस पर लगे प्रतिबंधों का दायरा बढ़ाते हुए 300 से अधिक नए प्रतिबंध लगाए हैं, जिनका मकसद मोटे तौर पर चीन, संयुक्त अरब अमीरात और तुर्की समेत विभिन्न देशों के व्यक्तियों व कंपनियों को रूस की सहायता करने से रोकना है। अमेरिका ने यह कदम इटली में होने वाले जी सेवन शिखर सम्मेलन से पहले उठाया है, जिसमें यूक्रेन के लिए समर्थन बढ़ाना और रशिया की युद्ध मशीनरी को खत्म करना शीर्ष प्राथमिकताएं होंगी। बुधवार को लगाए गए प्रतिबंधों में उन चीनी कंपनियों को निशाना बनाया है जो युद्ध में रशिया की मदद कर रही है। अमेरिका युद्ध शुरू होने के बाद से 4000 रूसी कंपनियों और व्यक्तियों पर प्रतिबंध लगा चुका है, जिसका मकसद रशिया को मिलने वाले धन और हथियारों पर रोक लगाना है। विदेश विभाग के आर्थिक प्रतिबंध नीति एवं कार्यान्वयन निदेशक एरन फोर्सबर्ग ने एसोसिएटेड प्रेस से कहा कि putin एक बहुत ही सक्षम प्रतिद्वंदी है जो सहयोगियों को खोजने के लिए तैयार है। साथ ही बता दें, चीनी पुलिस का बड़ा कारनामा, पहले नेपाली नागरिक को फोन करके तिब्बत बुलाया, उसके बाद कर लिया गिरफ्तार। दरअसल नेपाली कांग्रेस के सांसद राजेंद्र बजगैन ने दावा किया है कि चीन के तिब्बत के सुरक्षा अधिकारियों ने उत्तरी गोरखा जिले के रहने वाले दो नेपाली नागरिकों को गिरफ्तार किया है। बजगैन ने मंगलवार को संसद में कहा है कि तिब्बती पुलिस ने उत्तरी गोरखा के दो युवकों राप के लामा और कर्मा चेदेन को लगभग एक महीने पहले गिरफ्तार किया था और उनके ठिकाने का अभी तक पता नहीं चल पाया है। गोरखा के सांसद बजगैन ने कहा कि तिब्बती सुरक्षा अधिकारियों ने गोरखा के दो युवकों को हिरासत में लिया था, लेकिन सरकार को कोई जानकारी नहीं है। मैं सरकार और विदेश मंत्रालय से जवाब मांगता हूं। तो वहीं आपको बता दें, मालदीव के क्षमता से ज्यादा खर्च पर विश्व बैंक ने दे दी ऋण संकट की बड़ी चेतावनी। कहा जीडीपी से 110% ज्यादा है कर्ज। जी हां, विश्व बैंक ने मालदीव को क्षमता से ज्यादा खर्च जारी रखने पर गहरे ऋण संकट में फंसने की चेतावनी दी है। मालदीव दशकों से अपनी क्षमता से अधिक खर्च कर रहा है। जब से मोहम्मद मुइज्जू ने के नेतृत्व में मालदीव में नई सरकार बनी है, यहाँ सार्वजनिक खर्च में बेतहाशा वृद्धि देखी गई है। मालदीव की जीडीपी करीब छह दशमलव एक सात अरब डॉलर है, जबकि फिलहाल मालदीव का सार्वजनिक कर्ज आठ दशमलव दो अरब डॉलर है। मालदीव, नेपाल और श्रीलंका के लिए विश्व बैंक के country director Fariz H Haddad Zervos का कहना है कि मालदीव को इस साल करीब इक्यावन करोड़ डॉलर और अगले साल एक दशमलव शून्य सात अरब डॉलर का कर्ज चुकाना पड़ेगा। जी हाँ दोस्तों, ऐसे में जिस प्रकार मुइजू मालदीव के राष्ट्रपति बनते ही भारत को किनारा करने की कोशिश में लगे थे, अब आईएमएफ ने ये बात बोल करके पूरे मालदीव को हिलाकर रख दिया है कि तुम पे तुम्हारी जितनी जीडीपी नहीं है उससे कहीं ज्यादा तुम पर कर्ज चढ़ गया है। जीडीपी का 110% कर्ज है इनके ऊपर। जी हाँ, तो वहीं आपको बता दें, अमेरिका की ये जेल हो सकती है हंटर बाइडन का नया पता। गन केस में अदालत ने राष्ट्रपति के बेटे को माना दोषी। जी हाँ, राष्ट्रपति चुनाव से पहले Joe Biden को लगा है तगड़ा झटका, बेटा गन केस में दोषी करार। आखिर कितनी हो सकती है सजा, आपको बता दें यूएस प्रेसिडेंट Joe Biden 5 नवंबर को होने वाले राष्ट्रपति चुनाव से पहले एक बड़ा झटका लगा है। उनके बेटे हंटर बाइडन को मंगलवार को एक जूरी ने 2018 में बंदूक खरीदने के लिए अवैध नशीली दवाओं के इस्तेमाल के बारे में झूठ बोलने का दोषी ठहराया है। बाइडन के गवर्नर विलमिंगटन डेलावेयर में 12 सदस्यीय जूरी ने हंटर को उसके खिलाफ तीनों मामलों में दोषी पाया है। सीएनएन के मुताबिक पहले दो आरोप federal background check form drugs के इस्तेमाल के बारे में झूठ बोलने से जुड़े थे, जबकि तीसरा आरोप अवैध नशीली दवाओं के सेवन या उनके उपयोग करते समय बंदूक रखने के लिए था। तो वहीं बता दें, खालिस्तान समर्थकों ने इटली में महात्मा गांधी की प्रतिमा को किया क्षतिग्रस्त, प्रधानमंत्री मोदी करने वाले थे उद्घाटन। जी हां दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की यात्रा से पहले खालिस्तान समर्थकों ने इटली में महात्मा गांधी की प्रतिमा को क्षतिग्रस्त कर दिया है। मालूम हो कि पचासवां जी सेवन शिखर सम्मेलन इस बार इटली के अपुलिया में तेरह से पंद्रह जून तक आयोजित होने वाला है। खालिस्तानियों ने महात्मा गांधी की जिस प्रतिमा को क्षतिग्रस्त किया है उसको प्रधानमंत्री मोदी जी जी सेवन शिखर सम्मेलन के दौरान उद्घाटन करने वाले थे। तो वहीं बता दें, हमास को भी अमेरिकी प्रस्ताव मंजूर, गाजा में बहुत जल्द सीज फायर का ऐलान। दरअसल गाजा में युद्ध विराम की उम्मीदें एक बार फिर से बढ़ गई है। युद्ध विराम के लिए अमेरिकी प्रस्ताव पर हमास और फलस्तीनी इस्लामिक जिहाद भी तैयार हो गया है। सोमवार को संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के चौदह सदस्यों ने भी अपना समर्थन दिया था, तो वहीं मिस्र ने इजराइल को प्रस्ताव का पालन करने का आग्रह किया है। गाजा में युद्ध विराम की उम्मीदें एक बार फिर से बढ़ गई हैं। हमास, फलस्तीन इस्लामिक जिहाद और राष्ट्रपति महमूद अब्बास ने भी अमेरिकी सीज फायर प्रस्ताव का स्वागत किया है। इसकी पुष्टि कतर और मिस्र के मध्यस्थों ने भी की है। मंगलवार की शाम को अपने बयान में हमास ने गाजा में लड़ाई को पूरी तरह से रोकने का आह्वान किया। हमास ने इसके साथ ही कहा है कि वो युद्ध को खत्म करने वाले समझौते पर पहुंचने के लिए बातचीत करने के लिए तैयार है। तो वहीं आपको बता दें, India versus Pakistan cricket match हारने के बाद pakistan टीम की उसके ही घर में हो गई बड़ी फजीहत, फतवा हुआ जारी। पाकिस्तानियों ने कहा हिंदुओं से हार बर्दाश्त नहीं और साथ में pakistan के टीम को जमकर गाली दिया है। पाकिस्तानियों ने भारत से मिली हार के बाद pakistan के लोग अपने देश के खिलाड़ियों को जमकर गाली दे रहे हैं। यहाँ तक कि एक पाकिस्तानी ने कहा कि pakistan के खिलाड़ी गोरी लड़कियों से शादी करने के चक्कर में रहते हैं। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में भारत से मिली हार बर्दाश्त नहीं कर पा रहा है pakistan. pakistan की जनता कराह रही है और कुछ ना कर सकने की स्थिति में अपने ही देश के खिलाड़ियों को कोस रही है। pakistan में इन खिलाड़ियों को हारने पर फतवा जारी होने की भी खबरें आई हैं। pakistan के एक वृद्ध ने कहा कि pakistan आते ही इन खिलाड़ियों पर बैन लगा देना चाहिए, pakistan की पूरी क्रिकेट टीम को खत्म कर देना चाहिए। तो वहीं इन पाकिस्तानियों ने एक अलग ही माहौल खड़ा कर दिया है दोस्तों। इसको धर्म से जोड़कर देखे जाने लगा है। दरअसल pakistan में हर एक मसले को धर्म से जोड़कर देखा जाता है। अगर pakistan क्रिकेट जीत गया इसका मतलब इस्लाम की जीत हुई है और इसी तरह की pakistan में आमतौर पर लोगों की मानसिकता है। इसी मर्ज के शिकार एक पाकिस्तानी वृद्ध ने कहा कि हिंदुओं से हमें हारना ही नहीं है चाहिए, क्योंकि हम तो कलमा पढ़ने वाले लोग हैं, हमारे अंदर जज्बात है। दुनिया में सबसे ज्यादा जज्बा मुसलमानों में होता है। भारत से मिली हार से चिढ़े वृद्ध ने कहा कि pakistan से एक सौ उन्नीस रन नहीं बन रहा, ये क्या करने गए थे न्यूयॉर्क। जी हाँ, यानी कि दोस्तों पाकिस्तानी लोगों ने pakistan की टीम को एक एक मेंबर को गाली दी है, वो अलग बात है, लेकिन इसको धर्म से जोड़कर देखा जाने लगा। pakistan की मेंटेलिटी ये है कि अगर pakistan वो मैच जीत जाती तो इस्लाम जीत जाता और अगर वो मैच हार गई है तो हिंदू जीत गए हैं। आखिर ये कैसी मेंटेलिटी है इन पाकिस्तानियों की? आप लोग जो टिप्पणी करना चाहेंगे बताइएगा जरूर दोस्तों इस मुद्दे पर, और इस वीडियो को जितना ज्यादा आज हो सके शेयर जरूर करिएगा जो इस क्रिकेट मैच को हिंदू और मुसलमान जोड़कर देखते हैं, ताकि दुनिया को भी पता चल सके पाकिस्तानियों की मेंटेलिटी। साथ ही साथ बता दें, फिर एक बार पेमा खांडू होंगे अरुणाचल के सीएम। बैठक में चुने गए विधायक दल के नेता। जी हां, पेमा खांडू एक बार फिर अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री होंगे। बुधवार को राजधानी ईटानगर में हुई बैठक में खांडू को भाजपा विधायक दल का नेता चुना गया है। बैठक में भाजपा के केंद्रीय पर्यवेक्षक रविशंकर प्रसाद और तरुण चुग भी शामिल हुए। सूत्रों ने बताया है कि खांडू अपने कैबिनेट सहयोगियों के साथ गुरुवार सुबह शपथ ले सकते हैं। पेमा खांडू सरकार बनाने का दावा पेश करने के लिए राज्यपाल के टी परनायक से मिलेंगे। तो वहीं आपको बता दें, उत्तर प्रदेश में बीजेपी को मिली करारी हार के कारण खोजेगी स्पेशल टास्क फोर्स इन लोगों की को ज़िम्मेदारी की है तैयारी। जी हाँ, यूपी के नतीजों से भाजपा परेशान है। लखनऊ से लेकर दिल्ली तक हड़कंप है। पार्टी का करीब आठ फ़ीसदी वोट चोरी हो गया है। पार्टी मंथन में जुट गई है। इस चोरी का पता लगाने के लिए स्पेशल टास्क फोर्स गठित की जा रही है। इस फोर्स में संगठन के पदाधिकारियों से लेकर जनप्रतिनिधि तक सबको जगह मिलेगी। सब क्षेत्र में जाएँगे, गाँव गली मोहल्लों में जाकर पता करेंगे कि इतनी रखवाली के बावजूद आखिर वोटों की चोरी हो कैसे गई, इसमें कौन कौन शामिल हैं। बता दें, केंद्र में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में एनडीए की सरकार बन चुकी है, मगर यूपी को लेकर पार्टी नेतृत्व के मन में भारी टीस है। समझ नहीं आ रहा कि सुरागर्शी कैसे हो ताकि देश के सबसे बड़े सूबे में पार्टी की सियासी ज़मीन खिसकने के कारणों का पता लगा सके। यूपी के हार को लेकर दिल्ली और यूपी के अपने तर्क है, मगर सच्चाई यह है कि 2019 में अकेले दम पर करीब पचास फ़ीसदी वोट लाने वाली भाजपा अब की बार इकतालीस फ़ीसदी का आंकड़ा पार करते में हाफ गई। यूपी की हार से दिल्ली बेहद चिंतित है। हार के कारणों का पता लगाने की कवायद शुरू हो चुकी है। तो वहीं आपको बता दें, अयोध्या के लोगों ने ठीक कर दी मंदिर की राजनीति। मुझे डर था कहीं कि यही एजेंडा होगा। शरद पवार बता दें, यूपी की फैजाबाद loksabha सीट से भाजपा की हार के अब तक के चर्चे। इसकी वजह यह है कि इसी loksabha सीट से के तहत अयोध्या भी आता है, जहां राम मंदिर बना है। जैसा कि अभी हमने आपको शुरू में बताया, राम मंदिर का जिक्र भाजपा के नेता लगातार अपने भाषणों में कर रहे थे और उसकी चर्चा थी। ऐसे में अयोध्या की हार ने भाजपा समेत सभी को हैरान किया है। अब एनसीपी के नेता शरद पवार ने भी इस पर टिप्पणी की और इस नतीजे को अयोध्या के वोटरों की समझदारी करार दिया है। उन्होंने कहा कि अयोध्या के लोगों ने भाजपा के उम्मीदवार को हराकर दिखाया है कि मंदिर को राजनीति को कैसे ठीक किया जाए। तो वहीं बता दें, इतना ही नहीं, वाराणसी में जान बचा के निकले हैं प्रधानमंत्री मोदी जी। ये कहना है कांग्रेसी का। प्रियंका लड़ जाती तो दो तीन लाख वोट से हारते मोदी। दरअसल राहुल गांधी का सबसे बड़ा बयान। राहुल गांधी ने कहा कि अगर प्रियंका वाराणसी से चुनाव लड़ जाती तो आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से तीन लाख वोट से हार जाते। राहुल गांधी ने कहा कि अयोध्या में तो भाजपा हार ही गई है, वाराणसी में प्रधानमंत्री जान बचाकर निकले हैं। राहुल गांधी ने कहा कि ये बात किसी अहंकार में नहीं कह रहा हूँ, हिंदुस्तान की जनता ने प्रधानमंत्री को मैसेज दिया है कि हम आपकी नफरत के खिलाफ। बहरहाल दोस्तों, आपका जवाब देना चाहेंगे राहुल गांधी को जो इतने कॉन्फिडेंट के साथ ऐसा कहते नजर आ रहे हैं। तो वहीं आपको बता दें, सीएम शिंदे के करीबी शिवसेना एमपी को जान से मारने की धमकी, गुमनाम खत से मच गया हड़कंप, टेंशन में पुलिस। जी हाँ, महाराष्ट्र के औरंगाबाद संसदीय सीट से शिवसेना के नवनिर्वाचित सांसद सांदीपन राव भुमरे को जान से मारने की धमकी वाला एक गुमनाम खत पुलिस को मिला है। इस गुमनाम खत मिलने के बाद पुलिस महकमे में हड़कंप मच गया है। एक वरिष्ठ पुलिस अधिकारी ने बुधवार को जानकारी दी और कहा कि मामले की छानबीन तेजी से की जा रही है। उन्होंने बताया कि ये पत्र कुछ दिन पहले महाराष्ट्र के पुलिस महानिदेशक के कार्यालय को मिला था। भुमरे हाल ही में संपन्न आम चुनाव में औरंगाबाद निर्वाचन क्षेत्र से loksabha सदस्य चुने गए हैं। तो वहीं बता दें, राजस्थान से बड़ी खबर, गहलोत सरकार में बने सत्रह नए जिलों से जुड़ी बड़ी खबर, रिव्यू करेगी भजन लाल सरकार। जी हाँ, राजस्थान के नए जिलों से जुड़ी खबरें सामने आई है। गहलोत सरकार में बने सत्रह नए जिलों का भजनलाल सरकार रिव्यू करेगी। भजनलाल सरकार ने कैबिनेट सब कमेटी बनाई है, जिससे कई छोटे जिलों पर संकट आ सकता है। मंत्रियों की कमेटी गहलोत राज में बनाए गए नए जिलों और संभागों का रिव्यू करेगी। जिन नए जिलों पर कांग्रेस राज में सवाल उठे थे, उन्हें खत्म करने या जारी रखने पर यह कमेटी अपनी रिपोर्ट देगी। गहलोत सरकार में जब ये फैसला लिया गया तब ही बीजेपी ने इस पर सवाल उठाए थे। अब बीजेपी राजस्थान में पावर में है तो गहलोत सरकार के इस फैसले का रिव्यू होगा। तो वहीं बता दें, अयोध्या पर बढ़ते आतंकी खतरे का परमानेंट इंतजाम एनएसजी कमांडोज संभालेंगे, सुरक्षा बनाया जा रहा है सेंटर। जी हां, अयोध्या में आतंकी खतरे को देखते हुए अब यहाँ की सुरक्षा और चाक चौबंद और ज्यादा मजबूत करने की तैयारी है। अयोध्या में जल्द ही एनएसजी यूनिट की तैनाती हो सकती है। राम मंदिर निर्माण के बाद लगातार अयोध्या के सुरक्षा चक्र को मजबूत किया जा रहा है, जिसके तहत अब आतंकी हमले का काउंटर करने में विशेषज्ञ एनएसजी के ब्लैक कैट कमांडो अयोध्या में बनने वाले एनएसजी हब में तैनात होंगे। तो वहीं आपको बता दें, इशारों इशारों में Yogi सरकार की तारीफ कर गए अखिलेश यादव। समाजवादी प्रमुख अखिलेश यादव ने कहा कि केंद्र में एनडीए की सरकार जरूर बन गई है, लेकिन उनके चेहरों पर खुशी दिखाई नहीं दे रही है। जिन लोगों ने शपथ ली वे भी खुश नहीं है, जनता में भी खुशी का एहसास नहीं है। अखिलेश यादव ने कहा कि अगर आईएनडीआई गठबंधन की सरकार बनती तो जनता को कुछ नया जरूर देखने को मिलता। एनडीए सरकार से कुछ नया मिलने वाला नहीं है। अखिलेश यादव ने कहा कि Yogi सरकार ने सरकारी नौकरियां निकालनी शुरू कर दी है। ये अच्छा हुआ कि सरकार जनता के लिए कुछ काम शुरू कर रही है। अच्छा ये भी होता कि केंद्र सरकार अग्निवीर योजना को समाप्त कर देती, बेरोजगारी को सरकारी नौकरियां देती, नौकरियों में आरक्षण की प्रक्रिया का पारदर्शिता के साथ पालन होता। तो वहीं बता दें, सरकारी कर्मियों की दो टुक मंजूर नहीं, एनपीएस में संशोधन लागू हो, गारंटीकृत पर पुरानी पेंशन सुझाया ये फार्मूला। दरअसल कर्मचारी संगठनों ने केंद्र सरकार को दो टुक शब्दों में कह दिया है कि उन्हें एनपीएस में सुधार मंजूर नहीं है, उन्हें केवल गारंटीकृत पुरानी पेंशन ही चाहिए। पुरानी पेंशन बहाली के लिए गठित national joint council of action यानी एनजेसीए के वरिष्ठ पदाधिकारी, स्टाफ साइड की राष्ट्रीय परिषद के सदस्य और अखिलेश अखिल भारतीय रक्षा कर्मचारी महासंघ के महासचिव सी श्री कुमार ने कहा कि एनपीएस को लेकर वित्त मंत्रालय की कमेटी की रिपोर्ट अभी तक नहीं आई है। ऐसी अफवाह है कि एनपीएस के तहत केंद्र सरकार कर्मचारियों के पेंशन लाभ में बढ़ोतरी करने की योजना बना रही है। जी हां दोस्तों, अब ऐसे में सरकारी कर्मियों ने दो टूक कहा है कि उनको एनपीएस में बदलाव संशोधन मंजूर नहीं है, उनको गारंटीकृत पुरानी पेंशन ही चाहिए। जी हाँ, बहरहाल इस पर आपकी क्या निजी राय होगी दोस्तों बताना मत भूलिएगा। तो वहीं इसी बीच ये थी की सारी बड़ी खबरें। आपको हमारी खबर कैसी लगी? आशा करता हूँ बहुत अच्छी लगी होगी, थोड़ी भी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके, बेल आइकन दबा के comment में जय हिंद अवश्य कहिएगा और वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा। मिलता अगली बड़ी खबर में। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।